Hello everyone, welcome to learning science. आज हम जो है एप्लीकेशंस ऑफ lissajous figures के बारे में पढ़ेंगे। जो lissajous figures है वो हमें relative frequencies of two tuning forks. Tuning forks जो है वो एक इंस्ट्रूमेंट होता है। दो tuning forks के रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को निकालने में lissajous figure हमें जो है हेल्प करता है। हम कंसिडर करते हैं कि हमारे पास दो tuning forks है ए और बी और उसका फ्रीक्वेंसी है न्यू वन और न्यू टू। ये दोनों forks को हम vibrate करने देंगे right angle to each other पे और जो lissajous figure है उसका निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे केस नंबर फर्स्ट है हमारा कि जो दो फ्रीक्वेंसीज है tuning forks का, उसका रेशियो जब हम सिंपल इंटीग्रल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी कि nu one upon nu two जो है जब इंटीग्रल होता है, that is our case first, तब हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो lissajous curve है उसको निकालेंगे। जो पार्टिकल है वो स्टार्टिंग पॉइंट पे आ जाएगा एक वक्त के बाद, जो कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल होगा पीरियोडिक टाइम का। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो lissajous figure है उसको ट्रेस करेंगे, ठीक है। तो ये दोनों जो फ्रीक्वेंसी है उसका रेशियो निकालने के लिए हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन यानी कि left to right along X axis और एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि lissajous curve को क्या करेगा, कट करेगा। अगर ये जो लाइन है वो कर्व को क्या करता है, कट करता है m टाइम्स और n टाइम्स रिस्पेक्टिवली, जहाँ पे m जो है वो x एक्सिस पे कट है और n जो है वो y एक्सिस पे कट है, तो जो पीरियड्स का रेशियो क्या होगा, m इज टू एन होगा, तो फ्रीक्वेंसी का रेशियो आएगा n इज टू एम। अगर हम एग्जांपल कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे फिगर दिया है, ये जो फिगर है यहाँ पे जो फिगर दिया है उधर जो x एक्सिस है वो कर्व को कितने बार कट करता है, दो बार कट करता है, और जो y एक्सिस है वो कर्व को एक बार कट करता है या एक पॉइंट पे कट करता है। तो यही हमारा कट जो है यहाँ पे दिखाया है। तो यहाँ पे जो टाइम पीरियड होगा y vibration divided by time period of x vibration, y vibration का टाइम पीरियड होगा वन, उसने कितना कट किया है उसके बराबर होगा, और x वाइब्रेशन का टाइम पीरियड होगा टू, x एक्सिस ने कितने बार कट किया है उसके बराबर आएगा। फिर उसके बाद अगर हमें फ्रीक्वेंसी निकालना है तो इसी रेशियो का उल्टा करना है, टाइम पीरियड का हमें उल्टा करना है, टू इज टू वन आएगा। टाइम पीरियड का उल्टा होता है फ्रीक्वेंसी, ठीक है, which is is equal to nu two upon nu one, जो कि हमारा फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। तो nu one is to nu two जो है वो वन इज टू टू आता है। फिर उसके बाद आता है हमारा दूसरा कंडीशन। दूसरा कंडीशन क्या है, जब फ्रीक्वेंसीज नियरली इक्वल होगा, न्यू वन और न्यू टू का रेशियो जो है वो वन इज टू टू नहीं होगा, वो नियरली इक्वल होगा। उस केस में जो फ्रीक्वेंसी है एक वाइब्रेशन का, एक ऑसिलेशन का, उसको हम n कंसिडर करेंगे और दूसरे का फ्रीक्वेंसी है n प्लस पी, जहाँ पे p जो है वो एक स्मॉल नंबर है। तो जो tuning forks है वो फेस में स्टार्ट होता है, यानी कि दोनों का एंगल सेम है, दोनों सेम ही डायरेक्शन एक साथ जा रहे हैं। तो ये जो है वो एक स्ट्रेट लाइन ट्रेस करेगा जो कि फिगर ए में दिखाया है, यहाँ पे फिगर में दिखाया है, और उसका फ्रीक्वेंसी जो है वो नियरली इक्वल होगा। अब फेज डिफरेंस जो है वो स्लोली इंक्रीज होगा। अब फेज डिफरेंस थीटा जो है वो ज़ीरो से स्लोली इंक्रीज होगा और जो कर्व जो है उसको हम फिगर ए टू एफ हमें पहले ट्रेस करना है। कर्व जो है हमें कैसा मिलेगा, A B C D E F वैसे मिलेगा। फिर उसके बाद then back again from F to A in opposite order, फिर उसके बाद हमें एफ टू ए मिलेगा इन ऑपोजिट ऑर्डर, यानी कि एफ फिर ई फिर डी फिर सी फिर बी फिर ए, ऐसे मिलेगा। और साइकिल कब कंप्लीट होता है? साइकिल तब कंप्लीट होता है जब ये पूरा चीज़ होता है, ए टू एफ जाएगा फिर एफ टू ए आएगा, यानी कि जब फेज डिफरेंस अगेन ज़ीरो होगा। दैट इज एक tuning forks का जो वाइब्रेशन है वो वन टाइम्स मोर होगा दूसरे के वाइब्रेशन से। जो साइकिल है चेंज का वो रिपीट होता जाएगा, फिर उसके बाद ये जो चीज़ है वो रिपीट होता जाएगा, साइकिल ऑफ चेंज। अगर टी जो है वो टाइम है एक साइकिल के लिए, तो जो डिफरेंस इन वाइब्रेशन होगा टी सेकेंड में वो प्लस माइनस वन होगा। वाइब्रेशन में उसका कितना डिफरेंस होगा, वन का, और वो वन जो है वो प्लस वन या माइनस वन हो सकता है एक साइकिल के लिए। नाउ अगर हम वन सेकेंड के लिए डिफरेंस इन वाइब्रेशन देखेंगे तो टी यहाँ पे डिवाइड पे आ जाएगा, वही हमने किया है। तो ये, ये जो डिफरेंस है वन वाइब्रेशन में, वन सेकेंड में जो डिफरेंस इन वाइब्रेशन है उसको हम nu one minus nu two करके लिख सकते हैं, हम ऐसे करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो डिफरेंस होगा फ्रीक्वेंसीज में, एक का फ्रीक्वेंसी था एन और दूसरे का फ्रीक्वेंसी था एन प्लस पी, तो यहाँ पे हम न्यू वन और न्यू टू के जगह पे n plus P minus N लिख सकते हैं, तो आएगा पी। तो nu one minus nu two के जगह पे हम पी लिख सकते हैं, वही हमने किया है। तो यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे related to numericals, related to the application of Lissajous figure. तो सबसे पहले हमारा प्रॉब्लम नंबर फर्स्ट है, हमारे पास दो tuning forks है, एक है ए और दूसरा है बी, और उन दोनों को हमने lissajous figure प्रोड्यूस करने दिया है। नाउ यहाँ पे इस फिगर से हमें ये पता चला कि एक साइकिल जो है वो 10 सेकंड में कंप्लीट होता है और जो फ्रीक्वेंसी है एक tuning fork का, सपोज ए का, वो 200 है और उसका फ्रीक्वेंसी जो है दूसरे tuning fork से ज़्यादा है। तो हमें यहाँ पे जो बी tuning fork है उसके फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम गिवन को लिखेंगे। जो फ्रीक्वेंसी होगा ए tuning fork का वो दिया है 200 हर्ट्ज और दूसरा जो टाइम है एक साइकिल को कंप्लीट करने के लिए वो दिया है 10 सेकेंड्स। डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हमें पता है वन अपॉन टी होता है, where T is the time. वो यहाँ पे टाइम जो है वो 10 सेकेंड है तो वन अपॉन टेन लिखेंगे जो कि बराबर आएगा 0.1 हर्ट्ज के। तो जो पॉसिबल फ्रीक्वेंसी होगा यहाँ पे ए की फ्रीक्वेंसी पे हमें ऐड करना है या माइनस करना है। फॉर्मूला में प्लस माइनस टी है, plus minus one upon T है, तो वही हमने किया है 200 पे या तो ये ऐड होगा या माइनस होगा। जब ऐड होगा तो होगा 200.1 हर्ट्ज और जब माइनस होगा तो होगा 199.9 हर्ट्ज। तो जो फ्रीक्वेंसी है ए का वो जो है स्लाइटली लार्जर है बी के फ्रीक्वेंसी पे। ये भी हमारे क्वेश्चन में दिया है, A is slightly larger than B, तो हमें छोटे वाले फ्रीक्वेंसी को लेना है, बी के फ्रीक्वेंसी को, वो है 199.9 हर्ट्ज। फिर उसके बाद आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। हमारे पास दो tuning forks है ए और बी, और उन दोनों का जो फ्रीक्वेंसी है वो नियरली इक्वल है। जो ए फॉर्क है उसका फ्रीक्वेंसी जो है वो 256 हर्ट्ज है और जब दो फॉर्क्स को हम यूज़ करेंगे lissajous figure को ऑब्टेन करने के लिए तो उसका एक साइकिल जो है वो 10 सेकंड में कंप्लीट होता है। अब tuning fork बी को हमने लिटिल वैक्स लगाया, उस पर थोड़ा सा वैक्स लगाया और टाइम जो है वो 20 सेकंड हो गया। तो हमें जो है बी का क्या निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालना है बिफोर लोडिंग। तो यहाँ पे सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे, जो फ्रीक्वेंसी है ए का वो है 256 हर्ट्ज और जब हम lissajous figure निकालते हैं बिफोर लोडिंग तब टाइम पीरियड होता है 10 second. Difference in frequency 1 upon time period आएगा which is is equal to 0.1 hertz. अब पॉसिबल फ्रीक्वेंसी क्या है, ये जो फ्रीक्वेंसी है बी का फ्रीक्वेंसी जो है वो ए की फ्रीक्वेंसी पे 0.1 ऐड होगा या 0.1 माइनस होगा, वही यहाँ पे दिया है। ऐड हुआ है तो होगा 256.1 हर्ट्ज और माइनस हुआ है तो होगा 255.
nine hertz. अब हम जो tuning fork B है उसको लोड करेंगे, उस पर वैक्स लगाएंगे, तब जो टाइम पीरियड है, जो टाइम होता है एक साइकिल को कंप्लीट करने के लिए, वो हो जाता है वन अपॉन ट्वेंटी। तो डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी जो है वो वन अपॉन टी के बराबर आता है, तो होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव हर्ट्ज। तो जो पॉसिबल फ्रीक्वेंसी है वो कितना होगा, ये ए की फ्रीक्वेंसी पे इस टर्म को या ऐड करना है या माइनस करना है, तो होगा two hundred fifty six point zero five या two hundred fifty five point nine five hertz. अब जब हम tuning fork B को लोड करेंगे तो उसका फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होता है, उसका फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होता है, उसका मतलब है यहाँ पे जो टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव और टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स है, लोड करने के बाद उसका फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होता है tuning fork का। यहाँ पे पहले फ्रीक्वेंसी था two hundred fifty six point one और two hundred fifty five point nine, अब बाद में फ्रीक्वेंसी होता है two hundred fifty six point zero five जिसमें डिक्रीज आया है, और दूसरे वाले केस में two hundred fifty five point nine five which is greater than two hundred fifty five point nine zero या two hundred fifty five point nine. तो ये जो two hundred fifty five point nine का फ्रीक्वेंसी है उसमें इंक्रीज आया है, तो ये वाला केस नहीं होगा, पहले वाला केस होगा, क्योंकि जब लोडिंग होता है तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होता है। तो हमारा ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी, करेक्ट फ्रीक्वेंसी है two hundred fifty six point one hertz और यही है हमारा आंसर। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है, हमारे पास दो tuning forks है जो lissajous figure प्रोड्यूस कर रहा है और जो फिगर है वो चेंज हो रहा है पैराबोला से फिगर एट में, फिर उसके बाद वो फिर से पैराबोला बन रहा है और ये जो पूरा साइकिल है वो पाँच सेकंड में हो रहा है। सपोज ए फोर्क है उसका फ्रीक्वेंसी फोर हंड्रेड एटी हर्ट्ज है, तो दूसरे का फ्रीक्वेंसी हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे गिवन लिखेंगे, जो फ्रीक्वेंसी है ए का वो है फोर हंड्रेड एटी हर्ट्ज। ये हमारे क्वेश्चन में दिया है, फ्रीक्वेंसी जो है वो फोर हंड्रेड एटी हर्ट्ज है। यहाँ पे time to complete one cycle भी दिया है विच इज़ फाइव सेकेंड। तो जो डिफरेंस होगा फ्रीक्वेंसीज में वो होगा one is to five, one upon time होता है, और उसका वैल्यू जब हम निकालेंगे, वन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो आता है ज़ीरो पॉइंट टू हर्ट्ज। अब इसी ज़ीरो पॉइंट टू हर्ट्ज को हमें फ्रीक्वेंसी ऑफ ए पे ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है, तो पॉसिबल फ्रीक्वेंसी है four hundred eighty point two hertz या four hundred seventy nine point nine eight hertz और यही है हमारा आंसर। तो ये जो lissajous figure है वो किसके लिए यूज़ होता है, ये हमारे जो tuning forks है उसका फ्रीक्वेंसी डिफरेंस पता करने के लिए यूज़ होता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, Learning Science को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.